दोस्तों, क्या आप अपने whatsapp के डिलीटेड मैसेज आप देखना चाहते हैं तो कैसे आप देखेंगे? यानी कि जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, हमारे पास यहाँ पर दो मोबाइल फ़ोन हैं और इस मोबाइल फ़ोन से हम इसमें एक whatsapp पर मैसेज करते हैं तो यहाँ पर टाइप करेंगे हेलो और सेंड करेंगे। हमारे इस अकाउंट पर आ चुका है, जैसा कि आपको शो हो रहा होगा। अब क्या करेंगे कि अपने इस मोबाइल फ़ोन को इस तरीके से हम बंद कर देंगे। बंद करने के बाद अब आपको करना क्या है कि आपको यहाँ से एक मैसेज सेंड करना है। जैसे हम यहाँ पर सेंड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लिखेंगे अपना मैसेज इस तरीके से भेज देंगे। यहाँ पर लिखेंगे मैसेज इस तरीके से भेज देंगे। अब यहाँ पर देखेंगे कि हमारे इस पे इसमें हमारे पास मैसेज आया हुआ है, जहाँ पर हमारा whatsapp का नोटिफिकेशन बना हुआ है। अब बाय चांस अगर आपका फ्रेंड इस तरीके से मैसेज को डिलीट कर देता है, जैसा कि आपको दिखाते हैं, यहाँ से इस तरीके से एवरीवन करके मैसेज को डिलीट कर देता है, तो यहाँ से आपका मैसेज डिलीट हो जाएगा और आपके whatsapp में भी आपका मैसेज डिलीट हो जाएगा। अब आपको देखना कैसे है वो आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। तो हम यहाँ से क्या करेंगे कि हमारा तो जीबी whatsapp है, हमारा जो मैसेज है वो तो डिलीट नहीं होगा। जैसे आपको दिखाते हैं, हमारा यहाँ पर whatsapp पर जो मैसेज आया हुआ है वो डिलीट नहीं होगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर ही भेजा, हेलो भेजा, यहाँ पर डिलीट का सिर्फ आइकन बन चुका है और हमारा मैसेज डिलीट नहीं हुआ है, क्योंकि हम जीबी whatsapp इस्तेमाल करते हैं। आप whatsapp इस्तेमाल करते होंगे तो आपको करना क्या है कि आपको जाना होगा अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है नोटिफिकेशन। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे नोटिफिकेशन और हिस्ट्री आपको सर्च करना है। जैसे आप इसे सर्च करेंगे आपके सामने एक सेटिंग निकल कर आ जाएगा, नोटिफिकेशन हिस्ट्री, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर देखेंगे कि हमारे whatsapp पर एक ये मैसेज आया हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब अगर हम यहाँ से फिर से क्या करेंगे कि अपने फ़ोन को हम इस तरीके से रखेंगे। अब यहाँ पर सिर्फ अपना हम नेम लिखकर भेज देते हैं, जैसा कि आपको दिखाते हैं, आपको लाइव दिखाएंगे। यहाँ से हम अपना नाम डालेंगे, भेज देंगे। भेजने के बाद हमारे पास इसमें मैसेज आ चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इसमें ये मैसेज आया हुआ है। अगर हम यहाँ से इस मैसेज को डिलीट फॉर एवरीवन कर देते हैं, डिलीट फॉर एवरीवन, हमारा ये मैसेज तो डिलीट हो गया। अब जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको सर्च करना होगा नोटिफिकेशन। जैसे आप टाइप करेंगे नोटिफिकेशन हिस्ट्री, आपको इस पर क्लिक करना है, नोटिफिकेशन हिस्ट्री पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखेंगे कि आपके पास एक मैसेज आया हुआ है जीबी whatsapp में, और जो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा इस नाम से आया हुआ है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे, डायरेक्ट आपका जीबी whatsapp ओपन हो जाएगा। नहीं तो आपका जो मैसेज आया है वो आपका यहीं पर शो होता रहेगा, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पर ग्यारह बजकर छियालीस मिनट पर यह मैसेज आया हुआ है। तो यहाँ पर आपका सारा मैसेज आपको शो हो जाएगा, देखने को मिल जाएगा इस तरीके से। अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग काम ना करे तो आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का एक लिंक मिल जाएगा, उस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए। फिर आपके सारे डिलीट मैसेज आपको उसी एप्लीकेशन पर देखने को मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना।